एक और दर्शक इस वक्त हमारे साइजुने हैं उनसे हम बातचीत करते हैं हलो हलो आप हमें सुन पारें हलो हाँ जी नमस्कार जी नाम बताए मैं नमस्कार राजेश बात कर रहा हूं राजेश जी पूछी अपना सवाल मैं हाकिम साफ से बात करने थी और आजेश जी यादा है सर मेरे कोना अपनी ममी के लिए वो ची यह था आपका हो चौमन प्राज जाए जfficature होता है माजिő नार केष जी माजिए नार केष चीए दो घर से मिलेगा Bluetooth भूछी बाएन द 請जए जीए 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 नार केर इम्यूनिटी की दवा है और ये लोगों पता चल चुका है कि इम्यूनिटी के बगएर इस वक्त पूरी दुनिया में भारत में जिन्दा रहना मुश्किल है तो आप अपना आडर हमारे हैर प्लाइन नमर पर लिखवा दें बहुत जल भेड़ दे जागा इसके डिम कीम्यूनिटी में ये माजून आर केर सबसे आगे है और हर शक्स ने एक खुराक खानी शुरू कर दिये जितने भी हमारे वीवर्स हैं तो आप लिखवा दीजे आपको पहुंचेगी जरूर और असली पहुंचेगी और मम्मी को क्या और जो भी घर में हैं बच्चे हैं तो जान बचाना बहुत जरूरी ग्राम से जादा एक दिन में नहीं ले सकते हैं और शिलाजीत असली है इसकी पहचान शायद आपको नहों बड़ी मातरा में हैं कोई बात नहीं असली होनी चाहिए असली तो आदा ग्राम से जादा नहीं ले सकते नकली तो आप अगर एक किलो भी खाले तो कोई फायदा न प्रॉनाते हैं और इस वक्त एक खुराक अगर आप इस लाइक है कि महांगी आती है ज़रा अश्ली चिलाजीद अगर आप इस वक्त इस लाइक है के आदा ग्राम चिलाजीद रोज ले सकते हैं तो आप अपने डिफैंस यानी immunity बढ़ा सकते हैं जितने पड़े लोग हैं सब ओ लेते हैं आदा gram मैं भी लेता हूँ कभी कभी हमारे हाँ तो खर ये बनती है तयार होती है सुलिमानी सिलाजीत यही मेरे नाम से ही बनती है liquid form में हैं आदा gram ले ले और दूस से ही ले इसके बहुत फायदे अगर असली है तो आप अपने परिवार को भी दे सकते हैं एक और दर्शेक हमारे साथ जुड़ गए है शंकर जी ने हमें कॉल किया है उनसे बाचीत करते हैं जी शंकर जी सवाल करें शंकर जी सवाल करें सवाल करें जी वजन बढ़ गया है काफी जाद वजन बढ़ गया है जी एक सो पांच किलो जी वजन बढ़ गया तो ये एसी डिटी तो बढ़ेगी ये भी पी तो आएगा फिर दिल का मरज आएगा फिर दिमाग का मरज आएगा फिर जोडों का दर्द का मरज आएगा तो देखिए संतुली ताहार खाएं यानि अगर चार रूटी खाते हैं तो किरप्या दो रूटी खाया करें एक वक्त में इससे बहुत रहत मिलती है हर ची और ठंडा पानी चोर दे गरम पानी पांच बार पी ङहां और अपिनी जो भी खानाँ बनाते एंसे कहांद कर दाले हमारी पत्नेगा बड़ी कंजोस होतीं बांदिनी इतिसल्क दालती है अर इतना सा ही अध्यust निय टड़ब यह करें इससे भी आफ ठीक हो सकते हैं और बाकाइदा काफी वजन हो रहा है तो मैं नुसका भी बताया था हूँ देखिए एक नमक आता है नमक जैतून ये रसायन होता है जैतून का इसको आप ले ले सो दूसो ग्राम और आदा ग्राम एक ग्लास पानी में मिलाएं ये नमकी नहीं होता आदा ग्राम एक दो निवू निचोड़ें और पी लिया करें दिन में एक बार या दो बार एक गंटा पैदल भी चलें गरम पाने पीएं चंतुलुट आहार भी खाएं एक महीने में चार-पांच किलो वजन जा सकता है अगर मेरी सारी बातों पर आप अमल करें इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए है मध्यप्रदेश से हमें कॉल किया है सफीना जी ने जी सफीना जी पूछी अपना प्रश्म प्रश्म जी मुझी क्या प्रप्रम है मेरे किद्नी मेरे स्टोन है एक एमम की दो स्टोन है इसकि वाट मुझे बहुत पेट में तरह रहता है जी सफीना आप देखिए समझ लें नुसके को बहुत आसान है और किड्नी में तो कितनी भी बड़ी पत्री हो निकल सकती है अगर आप समझ लें अभी मैं एक नुसका बता रहा था चर्वी काटने का नमक जैतुन का नमक जैतुन सो दो सो गिराम ले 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 और एक गिलास पानी में 19 गिराम डालें और अब इसमें आपको एक या दो लीव ने छोड़ने हैं ठीक है ये पीलिया करिये दिन में एक बार या दो बार और जब भी पानी पीएं ये ये पानी लीवू पानी और जैतुन के नमक वाला पानी तो इसमें इसके बाद आप दो गلاस और पान के हिकमत में नसका कितना इस्तमाल करना है कैसे इस्तमाल करना है कब इस्तमाल करना है किस चीज के साथ करना है ये बहुत बड़ी हिकमत होती इसी को हिकमत कहते हैं दवाएं तो आप भी जादा जानते हैं और लेकिन इसको कितना कैसे कब इस्तमाल करना है किस चीज के साथ इस् पानी इसलिए बता रहे हैं कि जब हम जादा पानी एक साथ पीते हैं कभी पीकर देखना आप 3-4 गिलास पानी तो पिशाब आएगा दो गंटे बाद और इतना तेज आएगा कि बरदाश नहीं होता वो जो दवा है जाकर उसको पॉडर बनाती है और उसका पिशाब का फोर् हकीम साथ से बात करनी है हूँ जी जी बताईब मैं सुन रहा हूँ कौन साथ बात कर रहे हैं हकीम साथ मैं बात कर रहा हूँ यहां से एम पी से जी जी बताईए मेरे ना प्रिट में बड़ी तकलीफ है टाइम से अच्छा क्या बताए डॉक्टर ने क्या बताए खाना खान उपर आता है और बड़ी तकलीफ है पेट की इसर में मेरे दिक्कत है और टाइजस नहीं होता है मोशन नहीं है ठीक से आते और सकिन में भी दिक्कत है पूरी ऐलर्जी इतनी है कि मैं परेशाएं मैं एक तेड़ तो साल हो गए इसको प्रसकराते हुए देड़ सो साल हुए अच्छा मैं समझा देड़ सो साल उमर क्या है आपकी देरी उमर है जी उनसेट साल उनसेट चाह मुझसे छोटे हैं आप अच्छा देखिए एक ऐसा नस्खावी मैं जानता हूँ जिससे आपकी बताई हुई तमाम समस्यां का निदान मुम्किन है चाहे ऐलर्जी हो चाहे अपच की प्राबलम हो चाहे कब्स हो चाहे मोशन सही नहीं आते हो चाहे खाना उपर को आता हो और चाहे मेदा खराब हो चाहे आतों में सूजन हो चाहे किड्नी में प्राबलम हो चाहे लीवर में प्राबलम हो ये बड़ा कीमती नस्खाय लेकिन आप इ बना लिए और इसमें सो या देर सो गिराम देखिए एक फल आता है खाडी के मुलकों में जिसको कहते हैं सैतुन इसका ऑईल भी इस्कुः स्तमाल होता है इसका सिरका भी इस्तिमाल हुता है इसकास्टेक निकाल लेते हैं सैταιक मतलब रसायन जो हम नमक सैतून के नाम से जानते हैं आसान जबान में लेकिन इंगलिश में अस्टेक कहते हैं और हिंदी में रसायन ये सो जड़ सो गिराम मिल जाए आपको तो इस मेथी के साथ पौडर बनाएं और आदा आदा गिराम वो आदा आदा चम्मच छोटा चाय का चम्मच दो या तीन बार खाए दिन में, खाने से पहले या खाने के बाद, आप देखेंगे कि आपको ऐसा लएगा दो चार दिन में ठीक होगा, लेकिन ये पूरा खतम करना है आपको, और आप इसे इस्तमाल करेंगे, तो आपकी तमाम समस्याओं का निदान मुम्किन है. एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए है, हलो, आप हमें सुन पा रहे हैं, हलो, जी, स्वागत है कारेकर में, सवाल करें, जी, मेरा सवाल ये था कि मेंना शॉल्डर प्रीज हो गया है, जी तो फ्रोजन शॉल्डर कहते हैं, जी, तो अभी पीछे चाथ साल कहले मेरा सीधा हांस का जो फ्रोजन शॉल्डर था, वो फ्रीज वादा, बट अभी दो महीं में से जो है, वो लेफ्ट हमें का भी हो गया है, तो क्या ये, इसको कुछ घजलों निसके हैं, जिसकी वैसे ठीक हो पाए, जी, कितनी एज है आपकी, एज है 46, दी, युनानी आपको ऑपरेशन की सला नहीं देती, इस सला ये देती है कि आप जो भी जिस मौंडे में, जिस हाथ के मौंडे में आपको दर्दें, उसका इस्तेमाल भारी कामों में ना करें, और वो भी कुछ दिन, और इसके लिए दवा भी है, और घरेल निसका भी है, घरेल निसका गौन सिया असली मिल जाए आपको, असली लेना है, आदा ग्राम सुबा, आदा ग्राम शाम, पानी या बगर चर्बी के दूद्ध या जूस से लें, और लेकि फाइदा तो आपको शायद एक ही महिने में हो जाए, लेकिन जो सो ग्राम गौन आप लें, उसको खतम होने तक खाएं, और अगर य यह नहीं मिले, यह नकली बहुत मिलता है, असली आप लेना, कड़वा होता है, काला होता है, काला गौन कहते हैं, इसे गौनसिया भी कहते हैं, लेकिन ब्राउन इस होता है, और यह दवा लें, तो दवा है, कैप्सुल T के है, T for Tiger, यह सुबा शाम है के कैप्सुल खाएं, जो भी आसानी से मिल जाएं, आप इस्तेमाल करें, और आपका ठीक होना मुम्किन है, संजे जी का कॉल इस वक्त हमारे साथ, वो जुड़े हुए है, कॉल आया है, हम उसे बातचीत करते हैं, संजे जी स्वावत है, सवाल पूछ सकते हैं, आप, संजे जी, मैं कहरा हूं कि मेरा बदन बहुत ज्यादा है, और मेरी हाइज है साड़े चार फुट, जी, उमर भी बता दीजे, संजे जी, और मेरी है, साड़े चार फुट, जो है, ये वज़न काफी है, और अगर आपकी पत्नी बोट अच्छी भी हों, तो उससे भी वज़न हमारा बढ़ जाता है, तरह तरह के खाने किलाती है, तो आपकी पत्नी, अगर मेरी बात सुन रही हैं, तो मैं उनसे कहना चाहूंगा, इनके साथ दिश्मनी है अगर साड़े चार फिट में इतना वजन है और खाना खिलाए इन्हें जरूर लेकिन ऐसा खाना बना जिसमें चर्वी इनके जिसम से निकल जाए तो उसके लिए जो खाना बना उसमें इतना सारा लेसन और इतनी अद्रक जरूर डाला करें तो वजन बढ़ना तो वहीं रुख जाएगा और गरम पानी पांच बार इनको परोसा करें और एक घंटा पैदल चला करें और उसके भी हैं आप दवाएं भी ले सकते हैं और जैतून का नमक आदा गिराम पानी में मिलाकर रोजाना एक नीवू के साथ पिया करें सुबह और शाम त जी स्वाовत है काय करम में नाम बताएं आपना हमारा सुमाँ दर्मां सुमाँ जी सवाल करें हां मतलब को पेट की समस्या के बारे में वो जवबर पूचना था पेट की समस्या हां जी मतलब दर्द यह जब हो जाता है दर्द हो जाता है एज कितनी है जह है हमार 14 चीक, अच्छा दीए अभी बहुत काम उमर है और एक वो आता है बेल का मुरब्बा अभी बेल पत्थर तो चली ली पत्थर बेल या बेल पत्थर कहते हैं इंग्लिश में कोवेट कहते है तो अभी मिलेगा बेल का मुरबह ये आईरवेद और युनानी की दुकाने होती है मेडिकल स्टोर उससे आप ले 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 और एक एक इसका पीस तीन चार इंच का सुबह खाली पेट खाया करें और पानी पी लिया करें और इससे आपको फायद